नमस्कार, मैं दीप्ति आज लेकर आई हूँ उड़द दाल की खस्ता कचौड़ी, बिल्कुल हलवाई स्टाइल। ये देखिए, और वो भी बिना दाल को भिगोए। हमने यहाँ पर दाल को नहीं भिगोया है। मात्र 10 से 15 मिनट में आप ये क्रंची और करारी खस्ता कचौड़ियाँ बना सकते हैं। आप इन्हें अपने बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और अचानक से मेहमान आ जाए तो उन्हें भी बनाकर खिला सकते हैं। स्वाद इतना टेस्टी होता है कि पूछिए ही मत। तो चलिए देरी ना करते हुए फटाफट इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैंने ली है उड़द की दाल छिलके वाली। ये बिल्कुल साफ़ दाल है, बाज़ार की नहीं है। अगर बाज़ार की है तो फिर आप उसे साफ़ करके लीजिए। ये मेरे घर से दाल आती है, उसको मैंने यहाँ पर लिया है, तो एकदम क्लीन दाल है, ठीक है। और यहाँ दाल को हम क्या करेंगे, मिक्सी के जार में डालेंगे। आधा कप दाल से हम ढेर सारी खस्ता कचौड़ियाँ बनाएंगे। यहाँ पर मैंने दाल ली, उसमें डाल दिया है डेढ़ इंच टुकड़ा अदरक का और दो हरी मिर्ची। तो यहाँ पर इस तरह से डाल दीजिए और इसका हमें एकदम से पाउडर बनाना है, फाइन सा बिल्कुल। तो ढक्कन लगाइए, थोड़ी देर पहले पल्स मोड में पीसेंगे और उसके बाद फिर आपको आराम से पिस जानी है ये दाल, कोई दिक्कत नहीं होती है, आराम से पिस जाती है। ये देखिए, और यहाँ पर ये देखिए, आप अगर उड़द दाल की नहीं बना बनाना चाहते हैं ना तो आप मूंग की दाल भी ले सकते हो। यहाँ पर जो भी आपको पसंद है, दोनों दालों की खस्ता कचौड़ी सेम बनती है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा सा टेस्ट में अंतर आता है दाल वगैरह का, और बाकी सेम ही होती है। तो दाल को मैंने यहाँ पर डाल दिया है। मेज़रमेंट याद रखिएगा, क्योंकि इसमें अगर मेज़रमेंट गड़बड़ हुआ ना तो फिर ये फट जाती है, फूली फूली सी नहीं बनती हैं। तो आधा कप मैंने दाल ली थी छिलके वाली और दो कप उसी से नाप कर मैं ले रही हूँ गेहूं का आटा, और साथ में ले लेंगे ajvain. मैंने एक चम्मच भरकर यहाँ पर ajvain डाल दी है। हींग भी ज़्यादा सी डाल रही हूँ क्योंकि मैंने उड़द की दाल ली है और उड़द की दाल को थोड़ा सा बादी बोला जाता है कि ये बादी करती है, और इस तरह से हींग ajvain से पाचन में अच्छी हो जाएगी। नमक ले लीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में डाल रही हूँ कुटी हुई लाल मिर्च यानी कि chilly flecks, और तेल मोयन के लिए। यहाँ पर मोयन हमें इसलिए लगाना है क्योंकि जब भी आप खस्ता कचौड़ी वगैरह बनाएं ना तो उसमें मोयन लगता है। अगर आप इसी दाल को पीस कर भी इस्तेमाल करते हैं तो भी आपको मोयन लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये जो कचौड़ियाँ हैं ये बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बहुत अच्छी रहती हैं। आप इनको सुबह सुबह मूंग की दाल, कभी उड़द की दाल, जैसे बच्चे दाल नहीं खाते हैं तो आप इस तरह से उन्हें आराम से दाल खिला सकते हैं। और ये बढ़िया सा टेस्टी और हैवी लंच हो जाता है बच्चों के लिए। तेल डालने के बाद जैसे मोयन लगाया ना, तो आप मोयन यहाँ पर रिफाइंड का, तेल का, घी का या डालडा घी का, किसी का भी लगा सकते हैं। और अच्छे से मिक्स कर दीजिए। फिर हम डालेंगे खूब ढेर सारा हरा धनिया। यहाँ पर मैंने हरा धनिया डाल दिया है और इतने ज़्यादा मसाले कोई नहीं डालेंगे, बस बेसिक से मसाले डालेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर देखिए नमक, मिर्ची, ajvain, हींग ली है और कोई मसाला यहाँ पर नहीं लिया है। और इसी से ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है।
अब यहाँ पर बस पानी ना थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना लेना है, इतना लीजिए कि हाथ ना जले, लेकिन हाँ जब आटे को हम लगाएं ना तो थोड़ा सा गुनगुना पानी ले लें, क्योंकि यहाँ पर मैंने ना कच्ची दाल बिना भिगोए दाल का इस्तेमाल किया है ना, पीसा है पाउडर, तो थोड़ा सा गुनगुना पानी रहेगा ना, आटा बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। यहाँ पर आप इसको पाँच से सात मिनट के लिए ढककर छोड़ दीजिए बस। उसके बाद यहाँ कढ़ाई रखिए और कढ़ाई में कीजिए ऑयल गरम। और इनको सेकने का अपना एक अलग वो होता है। ये देखिए, तो जब तक ऑयल गरम हो रहा है ना, यहाँ पर हम आटा देख लेते हैं। और आटा हमें टाइट लगाना है, सॉफ्ट डो नहीं लगाना है। ये देखिए, क्योंकि इसमें हम सूखा आटा नहीं लगाएंगे और इनको इसी तरह से बेलेंगे। ये ये देखिए, तो ये आराम से पेड़ा बन गया ना। और मैं आपको बता दूं कि जैसे आपके पास कोई हेल्प करने वाला नहीं है और आपको बहुत सारे लोगों के लिए बनानी है, तो आप खूब बड़ी सी एक बना लीजिए, थोड़ी सी मोटी रखिएगा, पतली नहीं रखेंगे हम इस कचौड़ी को, थोड़ी सी मोटी रखेंगे। ये देखिए, और उसके बाद यहाँ पर इस तरह से ना आप गिलास ले लो एक, और गिलास से आप इसको आराम से कट कर सकते हो। खूब बड़ी सी बेल लो और उसके बाद आप गिलास से इसको कट कर लो। और अगर आपको ना इसी समय पर थोड़ा सा और धनिया डालना है, सफ़ेद तिल डालना है, तो आप वो इसके ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सिर्फ एक आपको कट करके दिखा रही हूँ कि अगर आपके पास कोई हेल्प करने वाला नहीं है और बच्चों की बर्थडे पार्टी है या किटी पार्टी है, तो आप इस तरह से बना सकते हैं। वैसे मैं इसको नॉर्मल इस तरह से बेल कर ही बना रही हूँ, जैसे हम छोटी-छोटी पूड़ियाँ बनाते हैं। और ये देखिए, मोटी रखी है मैंने हल्की सी, इसको पतला नहीं बनाना है पूड़ी की तरह, थोड़ा सा मोटा रखना है, तभी तो ये फूलेगी और खस्ता बनेगी। तो यहाँ पर आप बेल कर डाल सकते हैं, आठ से दस बेल लीजिए। और यहाँ जब तक तेल अच्छे से गर्म ना हो जाए, तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। चेक करेंगे, कैसे करेंगे, थोड़ा सा ये डालेंगे आटा और जैसे ही ये तैर कर ऊपर आ जाएगा तो समझिए कि तेल अच्छे से गर्म है और आप इसमें अपनी खस्ता कचौड़ियाँ सेक सकते हैं। ये परफेक्ट है। तो यहाँ पर ये देखिए अच्छे से तैर कर ऊपर आ गई है ना, और हमारा तेल बिल्कुल परफेक्ट हो गया। तो इसको हम निकाल के साइड में कर देंगे और बस उसके बाद हम यहाँ पर ये खस्ता कचौड़ी डालेंगे। और आप देखिएगा एक भी नहीं पिचकी बनती है, एक एक कचौड़ी फूली फूली बनेगी और बिल्कुल खस्ता करारी बनेगी। तो यहाँ पर ये देखिए मैं जैसे ही डाल रही हूँ, जितना कढ़ाई में स्पेस हो आप एक साथ तीन या चार डाल दीजिए, बस तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। और ये देखिए गुब्बारे जैसी फूल कर तैयार हो गई है हमारी ये खस्ता कचौड़ी। तो आपको ना उड़द दाल की खस्ता कचौड़ी बनाने का इससे आसान तरीका कहीं नहीं मिलेगा। आप दाल भिगोना भूल गए हैं, दाल नहीं भिगोई है, या फिर आधा कप दाल को अगर आप भिगो देते हैं तो वो बहुत ढेर सारी हो जाती है पीसने के लिए। आप इस तरह से पाउडर बनाइए और बढ़िया सी करारी करारी खस्ता कचौड़ियाँ बना लीजिए। टेस्ट इतना यम्मी है कि अगर आप इसको ना एक बार बना लेंगे तो आप हमेशा सोचेंगे कि इसी तरह से कचौड़ियों को आप बना लें। बस इनको थोड़ा सा उलट पलट कर गुलाबी गुलाबी सेकना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और आप ना इसका प्रीमिक्स भी बना सकते हो, जैसे जो मैंने दाल पीस कर रखी है ना, उसमें आप पीस कर जिंजर की जगह पर वो जिंजर का पाउडर ऐड कर दीजिए और chilly flecks डाल दीजिए, थोड़ा सा नमक बिल्कुल थोड़ा सा मिक्स कीजिए और उस दाल को पीस कर रख लीजिए। जब भी आपका मन है थोड़ा सा दाल का पाउडर मिलाइए और इस तरह से खस्ता कचौड़ी आप बना सकते हैं कभी भी। मैं अक्सर इस तरह का प्रीमिक्स बनाकर रख लेती हूँ और जब भी मुझे अपने बच्चों के लिए लंच बॉक्स के लिए बनाना होता है, सुबह जल्दबाजी होती है तो मैं फटाफट से इसी तरह से ये बना लेती हूँ। ये देखिए, मैं आपको हाथ से तोड़ कर दिखा रही हूँ। रेसिपी पसंद आए ना तो लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को सेव कर लीजिएगा, बहुत काम का है। और साथ ही अगर अच्छा लग रहा हो ये वीडियो आपको खस्ता कचौड़ी की रेसिपी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। और ये इजी और सिंपल सी टेस्टी सी कचौड़ी को एंजॉय कीजिए।